Hello everyone, welcome to my channel Keep It Simple But Significant. I am your host Shashi. Let us start today's discussion. अगर आपको वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो कमेंट सेक्शन में लिंक मिल जाएगा, आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। Which of the following are the right bank tributaries of Ganga river? Ganga river की राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज कौन सी है? गंगा रिवर देखिए गंगोत्री ग्लेशियर से निकली है, ये डार्क ब्लू वाली गंगा रिवर है। जब ये निकलती है तो ये साइड आपका, अ, लेफ्ट साइड पड़ता है और ये साइड आपका राइट साइड पड़ता है। तो राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज इसमें पूछ रहा है, तो इसमें देखिए यमुना, तमसा, सोन और पुनपुन, ये चारों ही राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं। So the answer is D, all of the above. Okay, और पुनपुन, दामोदर, ये सारी, अ, राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज होती हैं गंगा रिवर की। Arrange the following river basin of India as per the ascending order of their area coverage. Ascending order मतलब बढ़ते हुए क्रम में। तो, अ, सबसे ज़्यादा मतलब सबसे कम कितना किसका है? सबसे कम कृष्णा का है, उससे ज़्यादा आपका गोदावरी का है, उससे ज़्यादा आपका इंडस का है और सबसे ज़्यादा आपका गंगा का है। So the answer is 1432, answer is B. The deranged pattern of drainage is found in which of the following region of India? तो ड्रेनेज पैटर्न किस, अ, जो ड्रेनेज का है वो कहाँ पे पाया जाता है? तो ये है valley of, uh, Karakoram. Answer is D. Okay, the the deranged pattern of drainage is found in the valley of Karakoram और, uh, it is the region that is, uh, evacuated by the ice sheet. Arrange the following states as per the descending order of their share in India's coastline. Descending order मतलब घटते हुए क्रम में लगाना है। कोस्ट लाइन सबसे ज़्यादा कोस्ट लाइन आपको पता है गुजरात की सबसे ज़्यादा कोस्ट लाइन होती है। ओके, उसके बाद आपकी कौन सी होगी? आंध्र प्रदेश की, उसके बाद तमिलनाडु की और उसके बाद आपकी केरल की। देखिए सबसे ज़्यादा गुजरात की होती है, फिर उसके बाद आंध्र प्रदेश है, फिर, अ, तमिलनाडु है, फिर केरल है। 2134 आंसर ही क्या होगा? आंसर है B. Singhbhum and Kendu, Kendujhar are famous for what? तो सिंहभूमि और केंदुझार फेमस है किसके लिए? आयरन ओर के लिए। Answer is B. Which among the following hill ranges of South India are not spread in both Kerala and Tamil Nadu? Kerala और तमिलनाडु में दोनों जगह नहीं फैला हुआ है, कौन सा है? तो देखिए अन्नामलाई जो है दोनों में है, कार्डमम दोनों पे है, अगस्तमलाई दोनों पे है, लेकिन पलानी हिल्स पूरा का पूरा तमिलनाडु में है। ओके, पलानी हिल्स यहाँ पे है, पूरा का पूरा तमिलनाडु में।
Which among the following is the origin of Damodar river? Damodar river का ओरिजिन क्या है? ये रही आपकी मैप में दामोदर रिवर और इसका ओरिजिन है Chota Nagpur. Answer is D. Okay, Damodar river flow करती है झारखंड और वेस्ट बंगाल को से और इसका जो ओरिजिन है, जो चूल्हा पानी, छोटा नागपुर प्लेटू में, झारखंड में चूल्हा पानी एक जगह है, वहाँ से ये ओरिजिनेट करती है। The Blue Nile River originate from which of the following lakes? Blue Nile River, Nile River दो रिवर से मतलब मिलकर बनी होती है, एक ब्लू है एक वाइट है। ओके, और ब्लू नाइल रिवर आपके लेक टाना से निकलती है। आंसर इज बी। यहाँ पे है आपका लेक टाना। ओके, और वाइट नाइल रिवर निकलती है लेक विक्टोरिया से। Okay, El Nino is what? El Nino क्या होता है? तो एल नीनो होता है a warm ocean currents. Answer is B. Normal year, year में ये सिचुएशन होती है, एल नीनो ईयर में ये सिचुएशन होती है। नॉर्मल ईयर में क्या होता है कि ये जो पेरुवियन कोस्ट होता है ये वाला, ये आपका ठंडा होता है और हमारा यहाँ वाला पार्ट गर्म होता है, जिसकी वजह से हमारे यहाँ भारत में भी इसका प्रभाव पड़ता है, हमारे यहाँ बारिश होती है। लेकिन जब एल नीनो ईयर होता है तो ये पेरुवियन कोस्ट जो होता है ये हो जाता है गर्म और यहाँ पे हो जाता है ठंडा। Which country does not share a land border with Germany? Germany के साथ लैंड बॉर्डर कौन शेयर नहीं करता? तो देखिए फ्रांस करता है, इटली नहीं करता है, फ्रांस करता है, नीदरलैंड भी करता है, ये रहा आपका नीदरलैंड, और पोलैंड भी करता है, इटली नहीं करता है। आंसर है बी। बाकी इसके अलावा Austria, check Republic, Luxembourg, Belgium, Denmark, ये सारे इससे शेयर करते हैं अपनी boundary. Which country's defensive line is the Salpa line? Salpa line defensive line है किस कंट्री की? इसको और क्या कहते हैं? सुओमेन, सुएमन सल्पा भी कहा जाता है इसको, और ये है कहाँ पे? फिनलैंड में। आंसर इज बी। और ये एक डिफेंसिव बंकर लाइन है। Which water body houses Gulf of Suez? Gulf of Suez को, uh, which water body houses Gulf of Suez? तो ये है आपका Red Sea. Answer is B. Okay, the pastoral community Bantu belongs to which among the following region? Bantu कहाँ पे बिलोंग करता है? तो ये बिलोंग करता है अफ्रीका से। आंसर इज सी। ओके, और इनका जो मतलब, अ, पोस्टोरल रीजन है इनका, इसी पे ये डिपेंड करती है इनकी लाइफ भी।
What are the major factors that influence the distribution of population? Population distribution को इन्फ्लुएंस करता है कौन सा फैक्टर है? तो देखिए रोटेशन ऑफ अर्थ ये फैक्टर इसका नहीं है। अवेलेबिलिटी ऑफ मिनरल रिसोर्सेज ये फैक्टर है। सॉइल्स फैक्टर है, इंडस्ट्रियलाइजेशन फैक्टर है, सोशल एंड कल्चरल फैक्टर्स हैं। इसके अलावा availability of waters, land form, climate, ये सारी चीज़ें फ़र्क डालती हैं। अर्बनाइजेशन भी इसमें एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ओके, तो कौन सा सही है? दो तीन चार पाँच। So the answer is B. पहला रोटेशन ऑफ अर्थ, इसका कोई इन्फ्लुएंस नहीं होता डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पॉपुलेशन में। Which country share the location of Bohemian Massif? Bohemian Massif को कौन आ, कौन कौन सी कंट्री उसके अंतर्गत आती है? तो देखिए चेक रिपब्लिक, जर्मनी, पोलैंड और ऑस्ट्रिया इसके अंतर्गत आती है। So the answer is A. Which among the following mountain is also known as yellow mountain? किसको येलो माउंटेन के नाम से जाना जाता है? तो येलो माउंटेन के नाम से जाना जाता है माउंट हुआंग को। आंसर इज ए, ये रहा आपका माउंट हुआंग, ईस्टर्न चाइना में ये पड़ता है। ओके, और जो लोटस पीक है, लोटस पीक ये इसकी हाईएस्ट पीक है और इसको हुआंग शॉन के नाम से भी जाना जाता है, Huang Shan. Okay, Huang Shan mountain. Which among the following words is not related to composite volcano? Composite volcano से रिलेटेड नहीं है कौन सा? तो ये है basaltic. Answer is D. Composite, composite volcano are also referred as andesitic, andesitic, okay, andesitic के नाम से भी इसको जाना जाता है और एसिडिक या स्ट्रेटोवॉल्केनिक भी इसको कहा जाता है। Okay, Why does Western Ghats and Eastern Ghats both receive sufficient rainfall but Deccan Plateau receive scanty rainfall? ये रहा, ये आपका वेस्टर्न घाट, ये ईस्टर्न घाट, दोनों सफिशिएंट रेनफॉल रिसीव करते हैं, लेकिन आपका ये जो डेक्कन प्लेटू है ये इनफ रेनफॉल रिसीव नहीं करता। इसका रीज़न है क्या? इसका रीज़न है it is a rain shadow area. जब यहाँ से साउथ वेस्ट मानसून आता है तो ये जो आपका वेस्टर्न घाट है, यहाँ पे सह्याद्री हिल्स हैं, इनसे टकरा कर बारिश इधर साइड ही कर देता है, इधर साइड नहीं करता है। इसको कहा जाता है लीवर्ड साइड, ये वाले साइड को, ओके, डेक्कन पार्ट वाले साइड को लीवर्ड साइड कहा जाता है और इधर, इधर वाले पार्ट को कहा जाता है windward side. Okay, leeward side को ही कहा जाता है रेन शेडो एरिया।
Adams, Leverrier, Galle and Lassell are some of the rings of which planet? तो ये रिंग्स हैं किसकी? नेपच्यून प्लैनेट की। आंसर इज सी। ओके, और ये जो रिंग्स हैं ये एस्ट्रोनॉमर्स के नाम से, नाम पर पड़ी हैं जिन्होंने इनकी डिस्कवरी की थी। Solar Valley, world's largest solar water heater manufacturer, is located in which of the following countries? तो वर्ल्ड का लार्जेस्ट सोलर वाटर हीटर है सोलर वैली, ये कहाँ पे लोकेटेड है? ये चाइना में लोकेटेड है। Answer is C. That's all for today. If you like my video, please do like, comment, share and subscribe. Thank you.